जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel PCS BABA में। दोस्तों, मंगलवार को हमारे jpsc के जो अध्यक्ष साहब हैं वो उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। बहुत वाहवाही बटोरते हैं। दो सौ इक्यावन दिन में हमने खुट्टा गाड़ दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। हर न्यूज़पेपर पूरा भरा पड़ा था उनकी उपलब्धियों से। अमिताभ चौधरी के नाम कई उपलब्धियां, ठीक है। चौधरी ने ये किया, चौधरी ने ये किया, इतने कम टाइम में पीटी ले लिया, मेंस ले लिया, ये ले लिया, वो ले लिया। और आठ तारीख को हमारे हेमंत सोरेन जी सभी को नियुक्ति पत्र देंगे। तो ये सब चलता रहा, लेकिन झारखंड में सबे परेशान है, ठीक है। ये तो उपलब्धि थी। अब वो बताएंगे ऐसी ऐसी उपलब्धियां हम जो न्यूज़पेपर वालों ने आज बताई है, आज उहे पे बात करते हैं। तो यहाँ झारखंड में तो सबे परेशान है, ठीक है। मंगरा परेशान है कि हमारा कट ऑफ नहीं आ रहा है, हमारा मार्कशीट नहीं दिया जा रहा। और यहाँ ललुआ और बुधना परेशान है कि हम क्रेडिट कैसे लें कि ई बार जो jpsc हुआ है हमारी वजह से बहुत तेजी से हुआ है, बहुत साफ सुथरा हुआ है, एकदम चकाचक हुआ है। तो भैया यहाँ तो चौधरी जी निकल गए पतली गली से, लेकिन थोड़ा उपलब्धि और हम जोड़ दे रहे हैं जो कल न्यूज़पेपर वालों ने नहीं जोड़ा कि अठारह बीस बीस लड़के को एक एक कमरे से पास करने के बाद भी एकदम अड़े रहे कि नहीं भैया ये सब संयोग है, प्रयोग नहीं है, संयोग है। बहुत अच्छा बात। फिर आपका एक तो जब आंसर देते हैं ये लोग चार चार बार आंसर देना पड़ जाता है, बड़े विद्वान लोग बैठल है तब चार चार बार आंसर देना पड़ जाता है, बार बार रिवाइज आंसर की डालते हैं। उसके बाद जब हाईकोर्ट ने स्टूडेंट ने बोला भैया मेंस कैंसिल कीजिए, बहुत इधर उधर धांधली है, कुछ और लोगों को आना चाहिए, तब एकदम अड़ गए नहीं नहीं आना चाहिए। लेकिन जब हाईकोर्ट ने लताड़ा तब इन्होंने ले लिया एग्जाम। और जो नए स्टूडेंट जुड़े उन्हें मात्र मिला बीस दिन, ठीक है। मतलब चौधरी जी का तो हिसाबे किताब अलग है, लगता है ये भी बीस दिन तैयारी करके तैयारी करके यहाँ एक पोस्ट में बैठे थे। उसके बाद रिटर्न हुआ, रिकॉर्ड दिन में रिटर्न की कॉपी चेक की गई और आज तक उसका जो मॉडल आंसर की है, जो दुनिया का हर एक एग्जाम देता है, छुटपुटिया आपका जितना लो ग्रेड का एग्जाम वो भी दे देता है, लेकिन यहाँ jpsc को मॉडल आंसर की देने में पता नहीं क्या दिक्कत हो गई। एक कौन सा संदूक में इन्होंने मॉडल आंसर की और कट ऑफ भर के रख दिया है, मॉडल आंसर की नहीं दिया। रिकॉर्ड टाइम में मेंस का आंसर चेक कर लिया और उसके बाद ये कहते हैं कि ढाई सौ लोगों का नंबर एक था। अब मेंस में ढाई सौ लोगों का नंबर एक होना यह भी एक संयोग हो सकता है। jpsc तो संयोग का ही घर है ना, प्रयोग नहीं होगा यहाँ, संयोग है, ये भी बहुत बड़ा संयोग, ठीक है। फिर इंटरव्यू शुरू होते हैं।
फिर हमने जो साहब जी हैं वो दो दो तीन तीन मिनट में सबको गेट आउट कर देते हैं इंटरव्यू से। पता नहीं कौन सा इंटरव्यू चलता है जो तीन मिनट चलता है PCS का, ठीक है। उसका रिजल्ट आ जाती है, रिजल्ट तो ठीक था, बहुत ही लोगों का होता है, बहुत ही क्रेडिट लिया जाता है, रिकॉर्ड टाइम में रिजल्ट दे दिया, लेकिन न कट ऑफ दिया जाता है उसके साथ, न मॉडल आंसर की की बात की जाती है। और अभी आठ तारीख को रिजल्ट आने के एक महीना से भी ज़्यादा दिन हो गया, लेकिन आज तक किसी का मार्क्स अपलोड नहीं किया गया। तो जो मंग रहा है उसको पते नहीं चल रहा कि हम फेल कहाँ किए हैं। अरे पता चले ना कि मेरा किस कॉपी में किस सब्जेक्ट में नंबर कम आ रहा ताकि हम आगे के लिए लड़े, क्योंकि झारखंड में पढ़ाई के साथ लड़ाई भी जरूरी है, संघर्ष के लिए अपने लिए, ठीक है। तो आयोग एकदम अड़ गया, rti पे rti कर रहे हैं लोग, उसका भी नहीं जवाब दे रहा। rti को तो ऐसे ही ये लोग खा गए हैं। तो आज के न्यूज़पेपर की बात करते हैं, प्रभात खबर का जो स्पेशल है। कल लोगों ने सोचा कि साहब चौधरी साहब रिटायर हो रहे, काहे ये सब लिखे। आज इन्होंने दिल की बात लिखी और मन की बात और सच्ची बात लिखी है। पारदर्शिता के अपने ही नियमों का किया उल्लंघन, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी के नियमों का उल्लंघन किया है। किसने किया है? jpsc ने। अंक जारी किए बिना की गई नियुक्ति की अनुशंसा। इतना क्याची का हड़बड़ी है, मतलब इतना किस चीज का ट्रेन छूट रहा मुझे समझ में नहीं आ रहा कि भैया आपको नियुक्ति पत्र सबसे पहले देना है, ना कट ऑफ देना है, ना नंबर देना है। मतलब बहुत बड़ा झोल है कि आपको कट ऑफ और नंबर दे दिया जाएगा तो पोल खुल जाएगा कि रिकॉर्ड दिनों में कैसे सारा काम हुआ है, मेंस का कॉपी कैसे चेक हुआ और बाकी चीज़ें रिकॉर्ड टाइम में कैसे हुई है। jpsc ने पारदर्शिता के अपने ही नियमों का उल्लंघन कर सरकार के पास दो सौ बावन सफल उम्मीदवार की नियुक्ति की अनुशंसा भेज दी है। हालांकि आयोग ने कट ऑफ मार्क्स और सफल उम्मीदवारों को मिले नंबर को सार्वजनिक नहीं किया है। क्यों करेंगे भाई? हाँ, सार्वजनिक कर देंगे तो बहुत चीज सामने आ जाएगा ना। आयोग ने नियुक्ति के लिए सरकार को भेजे गए अनुशंसा पत्र में भी इसका उल्लेख नहीं किया है। आयोग के इतिहास में बिना अंक जारी किए ही नियुक्ति की अनुशंसा करने की पहली घटना है, ठीक है, पहली घटना और पहली घोटाला है। ये तो साफ लिख रहा, मैं नहीं बोल रहा हूं कि वो देना चाहिए, उसका jpsc का खुद का नियम बोल रहा कि पहली बार ऐसा हुआ है कि बिना अंक जारी किए, बिना नंबर दिए नियुक्ति पत्र दी जा रही है, जिससे कई तरह की आशंकाओं को जन्म दिया गया है। सरकार ने भी आयोग की अनुशंसा के बाद प्रमाण पत्रों की जांच कर ली और नियुक्ति पत्र देने के लिए 8 जुलाई को तिथि निर्धारित की है। इसके लिए आर्यभट्ट सभागार में समारोह आयोजित किया जा रहा है, ठीक है।
कट ऑफ मार्क्स जारी करने की रही है परंपरा। संयुक्त सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा में पारदर्शिता बनाए रखने के लिए सफल उम्मीदवारों का कट ऑफ मार्क्स जारी करने की परंपरा शुरू से ही रही, आज से नहीं रही है। लेकिन इस बार तो कोई कुछ नहीं बोल रहा। एक एक कोचिंग वाले भी पूरी तरह एकदम सोए हुए हैं गहरी निद्रा में। भैया इतना आवाज उठा देंगे अभी, सच्चाई बोल देंगे तो एक गरीब jpsc का कुर्सवा कैसे बेचेगा। परीक्षा के दौरान हो चुकी गड़बड़ियों को देखते हुए आयोग ने परीक्षा को और ज़्यादा पारदर्शी बनाने के लिए नियम बनाया था। कब बनाया था भैया? 15 जनवरी 2015 को बनाया था। आपको लेटर नंबर दिया हुआ है चार दो हज़ार चौदह एक सौ सैंतीस। जारी कर पारदर्शिता के इस नियम को लागू किया। इसमें परीक्षार्थियों के आवेदनों को रद्द करने के कारणों और सफल व असफल अभ्यर्थियों को मिले नंबरों को सार्वजनिक करने का प्रावधान है कि भैया जिनका सिलेक्शन हुआ उनका भी नंबर हम डालेंगे वेबसाइट में और जिनका नहीं हुआ उनका भी डालेंगे। लेकिन आयोग ने पारदर्शिता के अपने ही नियमों का उल्लेख करते हुए एक महीने बाद भी सफल परीक्षार्थियों का कोटिवार कट ऑफ मार्क्स नहीं जारी किया है और उनके भविष्य के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ किया है, जिसकी सजा भगवान उन्हें जरूर देगा। सिर्फ इतना ही नहीं, आयोग ने नियुक्ति के लिए भेजी गई अनुशंसा में सरकार को भी सफल उम्मीदवारों को मिले नंबरों की जानकारी नहीं दी। ठीक है, गवर्नमेंट को भी नहीं दिया, क्यों देगा भाई, मिली। इससे पहले तक की परीक्षाओं में रिजल्ट के साथ ही कट ऑफ मार्क्स जारी कर दिया जाता था। सरकार को भेजी जाने वाली अनुशंसा में सफल उम्मीदवार के नंबरों का उल्लेख किया जाता रहा है। साथ ही रिजल्ट के तीन चार दिन के अंदर ही सभी उम्मीदवारों को मिले नंबरों को वेबसाइट पर अपलोड किया जाता था, लेकिन आज यहाँ एक महीने से ज़्यादा हो गई। ठीक है, अब इस पे कोई बोलेंगे स्टूडेंट फ्री में हल्ला कर रहे हैं, तो ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, jpsc का नियम बोल रहा हूँ। आयोग के इतिहास में पहली बार इस कदम से उठ रहे हैं कई सवाल। भैया क्रेडिट तो तुम ढोल पीट किए दो सौ इक्यावन दिन में, मोदी जी ने में नोटबंदी कर दिया था रातों रात, तो क्या हुआ, उसे नुकसान हुआ था। दो सौ इक्यावन दिन में कितने इसमें इरेगुलरिटीज हुई, कितनी घोटाले हुए, ये तो बताओ। अगर सब कुछ पाक साफ है तो इतने क्यों डर रहे हैं तुम? सब कुछ सार्वजनिक करने के लिए नंबर देना, कट ऑफ देने में क्यों तुम्हारी हालत खराब हो रही है? सरकार ने भी अनुशंसा के बाद प्रमाण पत्रों की जांच की। आठ को बढ़ जाएगा नियुक्ति पत्र। अब तक रिजल्ट के सभी उम्मीदवारों के नंबर वेबसाइट पे किए जाते रहे हैं अपलोड। ठीक है, बाकी ये देखो, परीक्षा में पारदर्शिता के लिए आयोग के नियम। परीक्षा के बाद नियुक्ति के लिए अनुशंसित उम्मीदवार को कोटिवार सूची आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी। नियुक्ति के लिए विभिन्न विभागों को भेजी जाने वाली अनुशंसा की स्कैन फोटोकॉपी वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। ठीक है, अनुशंसित उम्मीदवार का अंतिम कट ऑफ मार्क्स कोटिवार आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा, लेकिन आज तक नहीं हुआ ये। परीक्षा में सफल और असफल उम्मीदवारों का मार्क्स वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। इसे सिर्फ संबंधित उम्मीदवार डाउनलोड कर सकेंगे। मार्क्स आदि से संबंधित सूचनाएं आयोग की वेबसाइट पर 60 दिनों तक उपलब्ध रहेंगे। लेकिन अभी तक इसका कोई भी कहीं भी जिक्र नहीं है। लोग rti कर रहे हैं, उनका भी उन्हें सही जवाब नहीं मिल रहा है। पूरी तरह पारदर्शिता खत्म हो चुकी है। और जब ऐसा होता है तो एक आस सी टूट जाती है कि अगर अभी इतना ज़्यादा मतलब झोल है तो क्या मैं आगे की तैयारी की सोचूं? क्या जो आगे की एग्जामिनेशन होगी jpsc की, क्या उसमें भी ऐसे प्रपंच नहीं होंगे, ऐसा खेल नहीं खेला जाएगा? अब किसने किस मोटिव से खेला वो तो नहीं पता। हो सकता है कईयों को रिटायरमेंट के बाद सत्ता की लोभ होती है, सत्ता की लालच होती है, कुर्सी की लालच होती है। अब क्या होगा तो ये तो समय और काल ही बताएगा। इसकी अभी बात करना बेवकूफ़ी होगी। समय और काल में इस चीज़ की भी पुष्टि हो जाएगी किसने किस लोभ और किस लालच से ये बड़ा झोल और इतनी अपारदर्शिता की। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।